गौड़ी वैरागण महला चार। हमरे मन चित हर आस नित, का देखा हर दर्श तुम्हारा। जिन प्रीत लाई सो जानता, हमरे मन चित हर बहुत प्यारा। हाँ कुर्बानी गुर आपने, जिन बिछुड़िया मिलाया मेरा सरजनहारा। मेरे Ram हम पापी शरण परे हर द्वार, मत निर्गुण हम मैले कबहू अपनी कृपा धार। रहा हमरे अवगुण बहुत बहुत हैं, वह बार बार हर गणत न आवे। तू गुणवंता हर हर दयाल, हर आपे बख्श लह हर भावे। हम अपराधी राखे गुर संगति, उपदेश दियो हर नाम छड़ावे। तुम्हरे गुण किया कहाँ मेरे सतगुरा, जब गुर बोलह तब विषम होई जाई। हम जैसे अपराधी अंबर कोई राखे, जैसे हम सतगुर राख लिए छड़ाई। तू गुर पिता तू है गुर माता, तू गुर बंधप मेरा सखा सखाई। जो हमरी विध होती मेरे सतगुरा, सा विध तुम हर जान है आपे। हम रुलते फिरते कोई बात ना पूछता, गुर सतगुर संग किर हम थापे। धन धन गुरु नानक जन केरा, जित मिलिए चूके सब सोग संतापे। हे भगवान, मेरे मन एवं चित्त में सदैव ही यह उम्मीद बनी रहती है, मैं कैसे हरि दर्शन करूं। जो प्रभु से प्रेम करता है वही इसको समझता है। मेरे मन एवं चित्त को ईश्वर अत्यंत ही प्यारा लगता है। मैं अपने उस Guru पर कुर्बान जाता हूँ जिसने मुझे मेरे सर्जनहार प्रभु से मिला दिया है, जिससे मैं जुदा हुआ था। हे मेरे Ram, मैं पापी हूँ, मैंने तेरी शरण ली है और मैं तेरे द्वार पर आ पड़ा हूँ। क्योंकि तुम अपनी कृपा करके मुझ अल्प बुद्धि गुणहीन एवं मलिन को कभी अपने साथ मिला लो। रहा मुझ में अत्यंत अवगुण है और मेरे अवगुण गिने नहीं जा सकते, और मैं बार बार अवगुण करता जाता हूँ। हे प्रभु परमेश्वर, तुम गुणवान एवं दयालु हो। हे प्रभु, जब तुझे भला लगता है तुम स्वयं ही क्षमा कर देते हो। मुझ अपराधी को Guru की संगति ने बचा लिया है। Guru जी ने मुझे उपदेश दिया है कि ईश्वर का नाम जीवन से मुक्ति दिलवा देता है। हे मेरे सतगुरु, मैं तेरे गुण कैसे बताऊं? जब Guru जी मधुर वचन करते हैं तो मैं आश्चर्य से सुप्रसन्न हो जाता हूँ। क्या कोई दूसरा मुझ जैसे अपराधी को बचा सकता है? जैसे सतगुरु ने मुझे बचाकर भव सागर से मुक्त कर दिया है। हे मेरे Guru, तुम मेरे पिता हो, तुम ही मेरी माता हो और तुम ही मेरे भाई बंधु, साथी एवं सहायक हो। हे मेरे सतगुरु जी, जो अवस्था मेरी थी उस अवस्था को तुम हे हरि रूप Guru जी स्वयं ही जानते हो। हे प्रभु, मैं मिट्टी में ठोकरें खा रहा था और कोई भी मेरी बात नहीं पूछता था, अर्थात कोई भी चिंता नहीं करता था। सतगुरु ने अपनी संगति देकर मुझ तुच्छ कीड़े को सम्मान प्रदान किया है। नानक का Guru धन्य धन्य है, जिसको मिलने से मेरे सारे दुख एवं संताप मिट गए हैं। गौड़ी वैरागण महला चौथा। कंचन नारी मह जिया लुभत है, मोह मीठा माया। घर मंदर घोड़े खुशी मन अनरस लाया। हर प्रभ चित न आवई, क्यों छूटा मेरे हर राया। मेरे Ram एह नीच करम, हर मेरे गुणवंता हर हर दयाल। कर कृपा बख्श अवगण सब मेरे। रहा किछ रूप नहीं किछ जात नाही, किछ ढंग न मेरा। किया मुँह लै बोलह गुण विहूण, नाम जपया ना तेरा। हम पापी संग गुर उबरे, पुन सतगुर केरा। सब जिया पिंड मुख नक दिया, बर्तन कौ पानी। अन्न खाना कपड़ पहनना, दिया रस अन्न भोगानी। जिन दिए स चित न आवई, पशु हाँ कर जानी। सब कीता तेरा बरतदा, तू अंतर जामी। हम जंत विचारे किया करह, सब खेल तुम स्वामी। जन नानक हाट विहा जिया, हर गुलम गुलामी। मेरा मन सुंदर नारी के मोह में फंसा हुआ है एवं माया का मोह मुझे बड़ा मीठा लगता है। मुझे घर मंदिर घोड़े देख देख कर बड़ी खुशी होती है और दूसरे रसों के आनंद में मेरा मन चाव से लगा हुआ है। प्रभु परमेश्वर को मैं स्मरण नहीं करता। हे मेरे प्रभु, फिर मुझे कैसे मोक्ष मिलेगा? हे मेरे Ram, ऐसे मेरे नीच कर्म हैं। हे मेरे गुण निधि एवं दयालु प्रभु परमेश्वर, मुझ पर कृपा दृष्टि करके मेरे समस्त अवगुण क्षमा कर दीजिए। रहाउ। हे ईश्वर, ना मेरा सुंदर रूप है, ना मेरी उच्च जाति है, ना ही मेरा जीवन आचरण अच्छा है। मुझ गुणहीन ने तेरा नाम भी नहीं जपा। अतः मैं कौन सा मुंह लेकर बोलूं, सतगुरु ने मुझ पर बड़ा उपकार किया है। मैं अपराधी Guru की संगति से मोह माया से बच गया हूँ। परमात्मा जी ने समस्त प्राणियों को आत्मा, देह, मुख, नाक और प्रयोग करने के लिए जल दिया है। प्रभु ने उनको खाने के लिए भोजन, पहनने के लिए वस्त्र एवं अनेक रस ऐश्वर्य भोग करने के लिए दिए हैं। जिस प्रभु ने प्राणियों की रचना करके यह कुछ दिया है, मनुष्य को वह प्रभु स्मरण नहीं होता। यह मनुष्य पशु के समान है जो यह समझता है कि यह सब कुछ मैंने स्वयं प्राप्त किया है। हे ईश्वर, दुनिया में सब कुछ तेरा किया हो रहा है, तुम अंतर्यामी हो। हे परमात्मा, हम जीव बेचारे क्या कर सकते हैं, अर्थात हमारे वश में कुछ भी नहीं। हे मेरे स्वामी, यह सारी दुनिया तेरी एक लीला है। जिस तरह कोई गुलाम मंडी से खरीदा जाता है, वैसे ही मंडी में से मूल्य लिया हुआ सेवक नानक प्रभु के सेवकों का सेवक है। गौड़ी बैरागण महला चार। जी जननी सुत जान, पालती राखे नदर मझार। अंतर बाहर मुख दे गिरास, खिन खिन पोचार। त्यों सतगुर गुर सिख राखता, हर प्रीत प्यार। मेरे Ram हम बारीक हर प्रभ के है इयाणे। धन धन गुर गुर सत Guru पाधा, जिन हर उपदेश दे किए सियाणे। रहा जैसी गगन फिरती उड़ती, कपरे बागे वाली। ओह राखे चित पीछे, बिच बचरे नित हृदय सार संभाली। तू सतगुर सिख प्रीत हर हर की, गुर सिख रखे जिय नाली। जैसे काती तीस बत्तीस है, बिच राखे रसना मास रत केरी। कोई जान है मास काती के, किछ हथ है सब बस गत है हर केरी। त्यों संत जना की नर निंदा करह, हर राखे पेज जन केरी। भाई मत कोई जान है किसी के, किछ हाथ है सब करे कराया। जरा मरा ताप सिरत सांप, सब हर के बस है, कोई लाग ना सके बिन हर का लाया। ऐसा हर नाम मन चित्त नित ध्यावह, जन नानक जो अंति अवसर लय छड़ाया। जैसे माता पुत्र को जन्म देकर उसकी परवरिश करती है और उसको अपनी दृष्टि में रखती है, घर के भीतर एवं बाहर, वह उसके मुख में ग्रास देती है और क्षण क्षण उसको दुलारती है। वैसे ही सतगुरु जी अपने सिखों को भगवान जी का प्रेम प्यार देकर रखते हैं। हे मेरे Ram, हम हरि प्रभु के नादान बच्चे हैं। Guru सतगुरु उपदेश दाता धन्य धन्य है, जिसने हमें हरि नाम का उपदेश देकर बुद्धिमान बना दिया है। रहाऊ।